उत्तर प्रदेश के प्रयागराज जिले में मेजा ब्लॉक के अंतर्गत एक ऐसी बस्ती है जो दलितों की बस्ती है। आज तक इस बस्ती में खड़ंजे का निर्माण नहीं किया गया है। लोगों को आने जाने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। आपको बता दें कि बरसात हो जाती है तो लोग को बाहर निकलना दूभर हो जाता है। सरकार की आपातकाल की सुविधा से वंचित है यह गांव। लोगों का कहना है कि जब चुनाव आता है तो बड़े बड़े वादे तो कर जाते हैं, लेकिन इस बस्ती के लिए वादे पर वादे मिलते रहते हैं। जब से चकबंदी हुआ है तब से आज तक इस बस्ती में रोड और रास्ते से वंचित है रहा है यह बस्ती। कई बार शिकायत करने के बावजूद अधिकारियों के कानों में जूं तक नहीं रेंगता। वहीं पर शिकायत करता अधिवक्ता रामकृष्ण का कहना है कि इस बस्ती के लिए सड़क बनवाने के लिए 50 से ज़्यादा बार शिकायत किया गया है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है। थोड़ी सी भी बरसात हो जाती हो तो दैनिक कार्य हो या अस्पताल जाना हो तो मोटरसाइकिल का पहिया मिट्टी में धंस जाता है। ऐसी ही घटना पाँच वर्ष पहले घट चुकी है। एम्बुलेंस के माध्यम से अस्पताल ले जाते समय एम्बुलेंस का पहिया मिट्टी में धंस गया था। काफ़ी मशक्कत के बाद गांव के लोगों ने एम्बुलेंस को बाहर निकाला, जिसमें एम्बुलेंस के माध्यम से अस्पताल पहुंचते ही डॉक्टरों ने मां की तो जान बचा लिया, लेकिन बच्चे को नहीं बचा पाया और अस्पताल के डॉक्टरों ने बच्चे को मृत घोषित कर दिया। Bureau report, india dastak.